Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel guys. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं। डियर, अगर आप लोग मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को। गाइस, एक जनरल, कलेक्टिव और Timeless रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को देखने की कोशिश करते हैं आपका पार्टनर इस वक्त में आपको लेकर क्या सोच रहा है, क्या करंट एनर्जीज आपके पार्टनर की हैं। Okay, so let's start your reading. Okay guys, तो स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को। प्लीज़ हरिहरा गाइड मी, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जी इस वक्त में मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है। Also गाइस, जिन्होंने भी मेरे कल दूसरे वाले चैनल की रीडिंग नहीं देखी है, साइकिक टैरो Shivi 888 पे जो मैंने रीडिंग डाली थी कल, ठीक है, वो रीडिंग आप लोगों को देखनी चाहिए। उससे आपको काफ़ी हीलिंग महसूस होने वाली है और काफ़ी अच्छी रीडिंग है वो, ठीक है। मतलब आपको you know काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी उस रीडिंग से। तो मैंने बहुत एक्साइटमेंट के साथ वो रीडिंग की थी और मैंने देखा कि उसको बहुत कम लोगों ने देखा है, जबकि बहुत ही अच्छी रीडिंग है वो, ठीक है। सो मैं उस रीडिंग को आप लोगों को डेफिनेटली बोलूँगी कि आप उस रीडिंग को एक बार ज़रूर से ज़रूर देखें। ओके, उस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, <clears throat> यहाँ पर सी लेटर बन रहे हैं सबसे पहले, ठीक है, सी लेटर दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पर टू ऑफ वंस की एनर्जी है, ठीक है, टू ऑफ वंस की एनर्जी है। ओके, आपके पर्सन किसी एक डिसीजन को ले नहीं पा रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज आ रहा है कि आपके पर्सन के सामने दो वॉन्ड्स रखे हुए रखे हुए हैं, किसी एक वॉन्ड को सेलेक्ट करके इस पर्सन को आगे बढ़ना है, लेकिन ये पर्सन को समझ में नहीं आ रहा है कि ये किस चीज़ को सेलेक्ट करे, क्योंकि दोनों ही चीज़ें इस पर्सन के लिए ऐसा लगता है इन्हें कि इनके लिए चॉइस बनाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। पहली एनर्जी, यहाँ पर आपके पर्सन ऐसा सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि इनको लाइफ के अंदर ऐसा क्यों होता है कि किसी एक चीज़ को पाने के लिए दूसरे को छोड़ना पड़ता है। ये बड़ा अच्छा <laughs> मैसेज निकल कर आया है। ओके गाइस, तो अगर आपने एक चीज़ नोटिस की होगी अपनी लाइफ के अंदर कि आप एक सांस लेते हैं तो आपको दूसरी सांस छोड़नी पड़ती है। ये प्रकृति का नियम है। आप कोई भी चीज़ पाना चाहते हो तो आपसे कहती है कि एक छोड़ो दूसरे को ले लो, ठीक है। जब यूनिवर्स आपको कुछ अच्छा देने वाले होते हैं तो पुराना वाला छीन लेते हैं।
ऐसा नहीं होता है कि पुराना भी साथ में दे दिया और कुछ नया भी दे दिया, ठीक है। तो जब भी आपको कुछ मिलना होता है ना तो आप, आपसे कहा जाता है चॉइस बनाइए, किसी एक चीज़ को चूज़ करके आगे बढ़िए, ठीक है, उस हिसाब से चीज़ें प्लान होंगी आपकी। तो आपका जो पर्सन है ना वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि ऐसा क्यों होता है कि एक चीज़ को ही पकड़ना है और दूसरे को छोड़ना पड़ेगा, ठीक है, दोनों चीज़ों को क्यों नहीं रख सकते लाइफ में साथ में। तो एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल यहाँ पर यही है कि एक सांस लेने से पहले आपको दूसरी छोड़नी पड़ती है। तो इस दुनिया का नियम है कि कुछ नया चाहिए तो पुराना छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। आप ऐसे हम लोग कहते हैं ना एनर्जी क्लियर करना, ठीक है, कुछ नया आने वाला है तो एनर्जी क्लियर करना, स्पेस क्लियर करना, वही मैसेज है कि जब कुछ नया आने वाला है ना तो पहले जो पुराना आपके अंदर है, आपकी आदतें भी हैं, आपकी एनर्जीज भी, सब पहले खाली होगा, तब कुछ नया आएगा। तो ऐसा यहाँ पर मैसेज निकल कर आ रहा है, आपके पर्सन ऐसा ही सोच रहे हैं। आपने स्वान को तो देखा ही होगा, दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और आपने देखा होगा कि वो दोनों एक दूसरे के बिना रहते ही नहीं हैं। अगर उनमें से कोई एक मरता है ना तो दूसरा ऑटोमेटिक जान दे देता है। तो बेसिकली मुझे यहाँ पर लगता है सबसे अच्छा लव, लव मतलब लव का जो एग्जाम्पल है वो उन्हीं से आता है। तो अ, यहाँ पर कुछ ऐसा ही मैसेज निकल कर आ रहा है कि जब आप किसी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं यानी लव करते हैं, तो यहाँ पर अगर कोई एक इंसान दूर जाता है तो दूसरे वाले की स्थिति भी वही हो जाती है, ठीक है। मतलब एक इंसान तो टूटेगा ही तो दूसरा भी टूट ही जाता है। तो आपके जो पर्सन है ना वो भी यही ऐसे ही कुछ यहाँ पर मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि अ, ऐसा मतलब इस पर्सन के सामने ऐसी चॉइस है कि ये पर्सन दोनों में से किसी भी चीज़ को आसानी से let go नहीं कर सकते। एक एक के साथ हो सकता है बहुत बहुत मतलब बहुत अच्छे से उनका दिल जुड़ा हुआ है और दूसरी के साथ हो सकता है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। तो यहाँ पर इस पर्सन के लिए जैसे ये मुश्किल है बहुत फैसला करना। तो ये पर्सन ये कह रहे हैं कि हमेशा इन्हीं की लाइफ में ऐसी चीज़ें क्यों होती हैं। यहाँ पर ना एक लाइन चैनल हो रही है, सबको सब कुछ नहीं मिलता। <laughs> इस पर्सन के दिमाग में ना बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं इस वक्त में और आप इस पर्सन के लगातार दिमाग में चल रहे हैं। मतलब ये पर्सन आपको नहीं भुला सकते और इनको ये चीज़ समझ में आ चुकी है। मतलब ये ऐसा बार-बार सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि ये पर्सन आपको नहीं भुला सकते, ये इम्पॉसिबल है इनका आपको भुलाना। यहाँ पर चांद नज़र आ रहा है, मून नज़र आ रहा है, कंपैरिजन दे रहा है गाइस आपका चांद के साथ, ठीक है। चांद जैसी, चांद जैसी खूबसूरती, या फिर हम कहते हैं कि चांद बहुत शीतलता देता है, ठीक है, ठंडक देता है।
और हम कहते हैं कि बहुत ही ज़्यादा उससे हम देखते हैं कि मतलब ना कंपैरिजन, खूबसूरती का कंपैरिजन भी है और विनम्रता का भी कंपैरिजन है, ठीक है। बहुत अच्छा माना गया है बेसिकली मून को, तो वो एनर्जी यहाँ पर है। दूसरा मैसेज ये देने की कोशिश कर रहे हैं न्यू मून और फुल मून पर इस पर्सन की हालत बहुत खस्ता हो जाती है, बहुत ही इस पर्सन को देखिए ये बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल देती हूँ मैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि आप एक डिवाइन सोल है और आपका पर्सन भी एक डिवाइन सोल है, मैं किसी कनेक्शन की बात नहीं कर रही यहाँ पे, मैं एक डिवाइन सोल की बात कर रही कि आप लोगों को लगता है कि आप, आप और आपका पर्सन स्पिरिचुअल है, दोनों ही स्पिरिचुअल जर्नी में है, किसी भी स्पिरिचुअल जर्नी में हो, नॉर्मल ही क्यों ना हो, तो आप एक चीज़ देखेंगे कि आप लोगों के ऊपर न्यू मून और फुल मून का बहुत असर पड़ रहा होगा और आप लोग न्यू मून या फुल मून के आसपास पैदा हुए होंगे। एक पूर्णिमा के आसपास पैदा हुआ होगा प्लस माइनस टू में, और एक अमावस के आसपास पैदा हुआ होगा प्लस माइनस टू में, ठीक है। और उस समय पर आप ये देखेंगे कि आपकी एनर्जीज या तो बहुत हाई जाती है या तो लो जाती है, या बहुत पर्जिंग होती है, रोना आता है। अगर इस तरह की चीज़ें आपके साथ होती हैं, आप सौ प्रतिशत किसी स्पिरिचुअल जर्नी का पार्ट है या असेंशन के प्रोसेस में है, अवेकनिंग के प्रोसेस में है। और यही सेम चीज़ अगर उस पर्सन के साथ भी होती है तो वही वो भी सेम प्रोसेस में है, ठीक है। ये तरीके होते हैं पता लगाने के कि आप you know, तो आपके पर्सन वो मून का मैसेज दे रहे हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर अभी जो न्यू मून गया है इसके बाद इस पर्सन की लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को इस पर्सन ने रिलीज़ किया है और फाइनल इस पर्सन के पास एक डिसीजन आया है कि एक डिसीजन बनाइए। तो यहाँ पर आपके पर्सन कह रहे हैं कि, कि कैसे पॉसिबल है कि किसी एक चीज़ को ये पर्सन कैसे छोड़ दे, ठीक है। I hope guys आज आपको रीडिंग थोड़ा समझ में आ रही होगी। आप लोग मुझसे बोलते हो कि आप बहुत तेज़ बोल देते हो, या या फिर ये बात बताइए, कहीं आप टू एक्स पे करके मेरा वीडियो तो नहीं सुनते हो? <laughs> मुझे ऐसा लगता है क्योंकि ठीक है मैं तेज़ तो बोलती हूँ लेकिन इतना तेज़ नहीं बोलती हूँ कि आपको मतलब नॉर्मल स्पीड पे भी सुनाई ना दे या फिर समझ में ना आए। ओके, यहाँ पर सबसे बड़ा लेटर बना है बी। आपके पर्सन को ना अपने खिलाफ बातों को सुनने में भी बड़ा डर लगता है। यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि कोई भी डिसीजन ये पर्सन इसीलिए भी नहीं बना पा रहे क्योंकि इनको लगता है कि कोई भी डिसीजन बनाएंगे तो सबसे पहली चीज़ जो हम कहते हैं ना कि क्या कहेंगे लोग, ये सब लोगों की लाइफ में ना एनलाइटनमेंट के प्रोसेस में जितने लोग हैं, जितनी भी अवेकनिंग के लोग, अवेकनिंग के प्रोसेस में लोग हैं, उनकी लाइफ में ये वाला एक फियर ज़रूर आता है कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक सोसाइटी पैटर्न होता है कि लोग ऐसे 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 जीते हैं और आफ्टर अवेकनिंग आप वैसे जीना पसंद नहीं करते हो क्योंकि आपके अंदर हो गए काफ़ी सारे चेंजेस, तो आप कहीं ना कहीं सोसाइटी से थोड़े डिफरेंट तो दिखाई दोगे और अगर आप अपने कुछ डिफरेंट काम करोगे तो भी आप लोगों की नज़रों में खटकोगे। तो यहाँ पर शुरुआत में एक फियर का इशू आता है जहाँ पर लोग सबसे पहले ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे। आधे लोग तो इस डर से सोल पर्पस ही नहीं करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर वही मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके पर्सन कह रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे, ठीक है। सो अभी फियर है गाइस इस पर्सन के अंदर, इसी वजह से डिसीजन लेने में प्रॉब्लम हो रही है। यूनिवर्स भी इस पर्सन से ये कह रहा है कि अगर आप डिसीजन नहीं लेते हैं तो आप अपने पर्सन को खो देंगे, ठीक है। फिर आप मत कहिएगा कि मुझे नहीं मिला, ठीक है। ओके, अगर आप डिसीजन नहीं ले पाते हैं और अगर आप डर को चुनते हैं तो फिर आप सोच लीजिएगा कि आप अपने पर्सन को खो देंगे, ऐसा भी यहाँ पर मैसेज है। यहाँ पर दिया नजर आ रहा है, एक, एक दिया नजर आ रहा है। इस पर्सन को रोशनी की तरफ यूनिवर्स बार बार पुश कर रहे हैं। ये पर्सन से कहा, कहा जा रहा है कि आप एक लाइट वर्कर हैं, आप एक, एक you know आप एक यहाँ पर देखिए, ज़रूरी नहीं कि आप ही सिर्फ आप ही का सोल पर्पस हो, आपका पर्सन भी आया है, उसकी भी अगर कार्मिक सिचुएशन ख़त्म हो रही तो उसका भी सोल पर्पस होगा, ठीक है। अब मतलब स्पिरिचुअल जर्नी में आने के बाद काफ़ी सारे लोग सोल पर्पस करते हैं, क्योंकि स्पिरिचुअल जर्नी अवेकन, अवेकनिंग की जर्नी, अवेकनिंग के बाद आपको ये समझ में आता है कि मैं किसी काम के लिए आया हूँ। तो बहुत सारे लोग सोल पर्पस करते हैं, कुछ डर जाते हैं, कुछ डर के मारे नहीं करते। पर, अ, यहाँ पर जैसे यूनिवर्स इस पर्सन से कह रहे हैं कि आप खुद लाइट हैं, अगर आप खुद डार्क को चुनेंगे तो क्या से चलेगा। मतलब अगर आप खुद लाइट हैं, अगर आप खुद एक लाइट वर्कर बनने के लिए बने हुए हैं तो आप कैसे डार्क को चुन सकते हैं, ठीक है। आपको तो लाइट को चूज़ करना पड़ेगा ना पहले। अब आप ही डार्क को चूज़ कर लें, आप ही मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड को चूज़ कर लें तो फिर कैसे चलेगा, ठीक है। तो आपके पर्सन के अंदर वो क्वालिटीज़ हैं गाइस, ठीक है, लेकिन, अम, इस पर्सन के अंदर अभी डर भी बहुत ज़्यादा है। अगर ये मैस्कुलिन्स है तो उनके अंदर और भी ज़्यादा डर है, क्योंकि मैस्कुलिन्स इतनी आसानी से चूज़ ही नहीं करते हैं पर्पस को, ठीक है, या फिर मतलब उनके लिए बहुत मुश्किल होता है अपने ईगो को साइड करके, ईगो सेल्फ को, अम, साइड करके हायर सेल्फ से कनेक्ट हो पाना। फेमिनिन बहुत ईजिली ईगो सेल्फ से हट के हायर सेल्फ से कनेक्ट हो जाती हैं इनर वर्क के बाद, लेकिन मैस्कुलिन्स के लिए काफ़ी मुश्किल है ईगो सेल्फ को छोड़कर हायर सेल्फ से कनेक्ट होना। कुछ लोगों के मन में सवाल आया होगा कि मैम ईगो सेल्फ क्या है, हायर सेल्फ क्या है। ईगो सेल्फ आपका थ्री डी सेल्फ है जिसमें आप अभी बैठे हुए हो, ठीक है, जहाँ पर आप, आ, एक सोसाइटी पैटर्न के हिसाब से चल रहे हो। हायर सेल्फ आपका फाइव डी सेल्फ है, जो अब कहते हैं ना हाईएस्ट सोल कॉलिंग है कि आपको ऐसा दिखना चाहिए, ऐसा बनना चाहिए, वो आपका हायर सेल्फ है। हम्म, यहाँ पर आप में से काफ़ी सारे लोगों के पर्सन को आप में दुर्गा नज़र आ रही हैं, ठीक है, या you know कोई शक्ति नज़र आ रही है। देखिए फेमिनिन जब अवेकन होती है तो शक्ति की तरह ही दिखाई देती है, अगर उसने फुल पावर को अपने हाथ में ले रखा है तो। यहाँ पर दुर्गा मुझे नज़र आई हैं, माँ, माँ आदि शक्ति व दुर्गा। तो आप में से काफ़ी सारे लोग के पर्सन को उसी एनर्जी में देख रहे हैं यहाँ पे।
ये पर्सन कह रहे हैं कि गलती इन्हीं की है, इनको इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा हमेशा से लोगों को खुश करने के लिए ज़िंदगी को नहीं जीना चाहिए था, हमेशा से इस पर्सन को ज़िंदगी को जीना चाहिए था अपनी खुशी के लिए। ये पर्सन कह रहे हैं कि खुद अपनी, अपने से कहते हैं ना कि मुसीबत आप खुद लेकर आए हो अपनी ज़िंदगी के अंदर, आपने मुसीबत को इन्वाइट किया है। अगर आप लाइफ के अंदर अपने लिए चॉइसेस बनाते जाओ यूनिवर्स के सामने, तो देखना आप यूनिवर्स आपको चूज़ करता जाएगा। लेकिन जब आप चॉइसेस नहीं बनाते अपने लिए और आप चॉइसेस बनाते हो कि you know मैं तो कहीं पे भी रह लूँगा, मैं तो कैसे भी रह लूँगा, मैं तो कुछ भी कर लूँगा, जब आप इस तरह की चॉइसेस बनाते हैं ना किसी के ऊपर, सिर के ऊपर बैठने वाली, तो यूनिवर्स आपके साथ वैसी ही ट्रीटमेंट देता है, वो आपको वैसे ही काम करवाता है। फिर आपको प्रॉब्लम होती है कि मैं तो लाचार हो गया, बेबस हो गया। यूनिवर्स आपसे कहता है कि पहले तुम्हें जब चॉइस बनाने का मौका मिला था तब तुमने अपनी फ्रीडम क्यों नहीं चुनी, तब तुमने अपना काम क्यों नहीं चुना, तब तुमने अपने हिसाब से जीना क्यों नहीं चुना। तुम चुनो ना पहले, तुम अपने आप को चुनो, तो तुम ये तो चुनो कि यार मुझे ज़िंदगी को अच्छे से जीना है। जब तुम चुनते हो कि मुझे दूसरे के ऊपर बोझ बनना है, तो हम तुम्हें दूसरे के ऊपर बोझ बना देते हैं। तो वो एनर्जी आपके पर्सन की है। ये पर्सन ये कह रहे हैं कि इन्होंने इतना ज़्यादा लोगों को खुश करना क्यों चुना, ज़िंदगी भर से लोगों को खुश करना इन्होंने क्यों चुना, ठीक है। इन्होंने हमेशा ये क्यों नहीं चुना कि अपने आप को ज़्यादा खुश रखें, ठीक है। आपका पर्सन बहुत बहुत उस पर्सन की आदत है लोगों को खुश करने की, ठीक है। कार्ड्स देखकर बताती हूँ, प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है। देखिए गाइस, यहाँ पर फैमिली का इशू है बहुत स्ट्रॉन्ग, मतलब एक तरफ आप हैं, दूसरी तरफ डेफिनेटली फैमिली है, ठीक है। यहाँ पर टेन ऑफ कप्स की एनर्जी है। यहाँ पर आप दोनों मैरिड भी हैं गाइस, तो आप लोगों के कनेक्शन में फैमिली का बड़ा इशू है, ठीक है। आजकल लोग फैमिली वाले भी परेशान करते थे, बताओ मैरिड लोगों को फैमिली वाले परेशान कर देते हैं। इतना ज़्यादा कर्मा लोगों को क्रिएट करना रहता है और उस कर्मा से डरते भी नहीं हैं, ठीक है। आपके कनेक्शन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फैमिली की हीलिंग, ठीक है। मतलब क्या है, मतलब ये है गाइस, हो सकता है कि पास्ट लाइफ आप लोगों के जो कार्मिक रहे हैं वो आपके फैमिली वाले हों इस वक्त में, जैसे आपके पेरेंट्स के फैमिली वाले हों। देखिए अगर आपके पेरेंट्स आपको तकलीफ़ दे रहे हैं, आप दोनों मैरिड हैं और आपको तकलीफ़ दे रहे हैं आपके पे आपके हस्बैंड या आपके वाइफ के पेरेंट्स, तो आप ये यकीन कर लीजिए कि वो अपने बेटे या बेटी को भी तकलीफ दे रहे हैं, यानी आपके हस्बैंड या अपने आपके वाइफ को भी तकलीफ दे रहे हैं, यानी कि वो आप दोनों के कार्मिक हैं। क्योंकि जैसे मान लीजिए आप दोनों मैरिड हो और आपकी ज़िंदगी बड़ी अच्छी चल रही है और दोनों ही मैरिड लाइफ में बड़े खुश हैं और फैमिली वाले अगर आग लगा रहे हैं आपकी मैरिड लाइफ में, तो इसका मतलब है कि वो आपको ही नहीं सिर्फ दुख पहुंचा रहे हैं, वो आपके पार्टनर को भी दुख पहुंचा रहे हैं, तो आप दोनों के कार्मिक हुए, राइट। तो यहाँ पर कुछ वैसी एनर्जी है गाइस कि फैमिली हीलिंग की बहुत ज़रूरियत ज़रूरत है, क्योंकि हो सकता है एक तरफ फैमिली हो एक तरफ आप हो और आपका पर्सन ये कह रहा है कि कैसे फैमिली छोड़ दे आपके लिए, ठीक है। ये यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है। यहाँ पर देखिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी है जो ये मैसेज दे रहा है कि आ, मतलब इतने सारे लोगों से इस पर्सन को you know लड़ाई झगड़े करने पड़ जाएंगे आपके लिए, जो कि बहुत मुश्किल काम है, ठीक है। मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि ये कनेक्शन इस पर्सन के लिए इतना आसान नहीं है। अगर ये आपको चूज़ करते हैं तो मतलब पता नहीं कितनों के अगेंस्ट जाना पड़ेगा इस पर्सन को, ठीक है। यहाँ पर कार्ड आ रहा है एट ऑफ शॉर्ट्स का एंड एस ऑफ पेंटिकल्स। ये आपका जो पर्सन है ना इस वक्त में ये आपको ऑफर करना चाह रहा है, पर आप उसकी सिचुएशन देख सकते हैं, ठीक है। मतलब अब ये है ना कि पर्सन जब पहले ये चाहते नहीं थे, ठीक है, पहले ये भाग रहे थे, अब ये चाहते हैं पर अब ये कर नहीं सकते हैं वाली सिचुएशन में जा चुके हैं। मतलब पहले जो चीज़ इस पर्सन को जैसे कहते हैं ना कि बहुत ईजी था चीज़ों को हैंडल करना, अब ये चीज़ों को हैंडल करना काफ़ी मुश्किल हो गया है। एट ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी, ये पर्सन इस वक्त में आपकी तरफ, इनको कोई कह देना कि जाओ तो तुरंत भागे चले आए ये पर्सन आपकी तरफ, और इस पर्सन के हाथ में मुझे ऑफर भी नज़र आ रहा है, ठीक है। अब बस चीज़ें बीच में आ रही हैं, मतलब ये है कि आप और आपका पर्सन ये हैं, ठीक है, ये पर्सन यहाँ पर आना चाहते हैं बट चीज़ें आ गई बीच के बीच में, मतलब आप दोनों के बीच में इस वक्त में चीज़ें आ गई हैं, लोग आ गए हैं, ऐसा मैसेज है। यहाँ पर इस पर्सन के अंदर हीलिंग की बहुत ज़्यादा नीड है। टेम्परेंस का कार्ड है, फियर का इशू मुझे नज़र आया था, मैंने बोला था कि आपका पर्सन डरता है, बहुत ज़्यादा डरता इसीलिए भी है क्योंकि दूसरी तरफ कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। ऑफकोर्स दूसरी तरफ जो भी है वो इस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी दो चीज़ों में से अगर चूज़ करना है तो इस पर्सन की तरफ जो दूसरी तरफ जो चीज़ है वो है इस पर्सन की फैमिली, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ लोग कहेंगे मैं हम भी तो फैमिली हैं, हमारी भी तो मैरिज हुई है इस पर्सन के साथ, ठीक है, या फिर हम भी तो मैरिज करना चाहते थे, जो भी आपका सिनेरियो रहा हो, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही मैसेज मैं दूंगी कि आपके पर्सन का जो you know मुझे इस वक्त में जो नज़र आ रहा है, ये पर्सन इस इतनी बुरी स्थिति में है कि आ, ये पर्सन किसी भी तरफ पैर रखे इनको ऐसा लगता है कि हार तो इन्हीं की होनी है। मतलब एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई, उनका सीधा है कि आप ये कुछ भी नहीं पा पाएंगे तरीके से। उनको ऐसा लगता है कि अगर ये आपको पाते हैं तो इनको बहुत बड़ा लॉस मिलेगा, अगर ये फैमिली को आ, पाते हैं तो ये आप बहुत बड़ा लॉस होने वाले हो इस पर्सन के लिए। तो ये पर्सन कह रहे हैं एक तरफ कुआं दूसरी तरफ खाई, इस पर्सन के लिए स्थिति बहुत गंभीर और बहुत ही खतरनाक बनी हुई है इस वक्त में, ठीक है। एंजल्स का देखेंगे क्या कॉल आता है इस कनेक्शन पे।
देखिए यहाँ पर जो मुझे मैसेज मिल रहा है, ओके, यहाँ पर जो मुझे मैसेज मिल रहा है कि यहाँ पार्टनरशिप इस पर्सन के लिए पॉसिबल है, लेकिन ये राइट टाइमिंग नहीं है, मतलब वेटिंग गेम की एनर्जी है। इस वक्त में राइट टाइम नहीं है इस पर्सन के लिए, इसी वजह से इस पर्सन को दो सिचुएशन नज़र आ रही हैं। देखिए एक बहुत अच्छी चीज़ बताती हूँ कि जब भी आपकी डिवाइन टाइमिंग होती है रास्ते क्लियर हो जाते हैं। जब तक रास्ते क्लियर नहीं दिखाई दे रहे या फिर क्लैरिटी नहीं आई है, इसका मतलब है कि डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है अभी, ठीक है। अभी मतलब जब तक आपके मन में हंड्रेड परसेंट क्लैरिटी नहीं है, हंड्रेड परसेंट तरीके से आप और आपका पर्सन श्योर नहीं है यूनियन के लिए, तब तक समझ लीजिए आपका डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है। जब तक आपको हंड्रेड परसेंट आपके इंट्यूशंस ना कह दें यही है आपका परफेक्ट वन और इसी को आना है आपकी लाइफ के अंदर, या फिर इस पर्सन से ये ना कह दिया जाए कि आपका रास्ता एकदम क्लियर है, आप जा सकते हैं, तब तक आप समझ लीजिए कि डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है। क्योंकि जिस दिन डिवाइन टाइमिंग होगा उस दिन सारे लोग अपने अपने रास्ते से खुद ही हट जाएंगे, मतलब आपके रास्ते से खुद ही। जब कहते हैं ना डिवाइन इंटरवेन करते हैं तो वो किसी को भी हटा सकते हैं आपके रास्ते से। तो अगर अभी तक आपको बहुत सारे हर्डल्स दिखाई दे रहे हैं, ऑब्स्टिकल दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब है कि हीलिंग बाकी है, शैडो वर्क बाकी है, अभी पूरी तरीके से आपकी हीलिंग नहीं हुई है, अभी वेटिंग गेम है, ठीक है, अभी डिवाइन टाइमिंग नहीं आया है। क्योंकि जिस दिन डिवाइन टाइमिंग होगा आपको एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे, वो चीज़ें ऑटोमेटिक होंगी। मतलब एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि आपको, जैसे आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में होते हैं तो आपसे कहा जाता है कि आपको बहुत सारे कर्मा क्रिएट नहीं करने हैं, तो आप ज़बरदस्ती कोई भी डिसीजन यहाँ पर लेते हैं तो आप बहुत सारे लोगों को हर्ट कर देंगे, उसके बाद बहुत सारे लोग आपको you know बहुत सारे आपको कर्मा भी फेस करने पड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग आपको बहुत सारी बातें भी बोलेंगे। तो इस जर्नी में ना सबसे अच्छा होता है कि आपको स्ट्रॉन्ग तरीके से सरेंडर करना होता है जो सिचुएशन पर आप काम नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उस सिचुएशन पे या तो डिवाइन काम कर रहे हैं या फिर आपको मना किया जाता है, आपको कर्मा नहीं स्ट्रांगली क्रिएट करने। हाँ, जहाँ पर गलत है वहाँ बोलो, लेकिन अपनी मर्जी का करने के लिए किसी के भी, किसी का भी दिल, दिल दुखाना बेसिकली यहाँ पे अलाउड नहीं होता है। तो जब भी डिवाइन टाइमिंग आपका होता है आपको पूरी क्लैरिटी मिल जाती है, आपके इंट्यूशंस पहले से स्ट्रांग हो जाते हैं, वो आपको पूरा गाइड कर देते हैं। और जब तक आपको क्लैरिटी नहीं आ रही है इसका मतलब है कि अभी अभी शैडो वर्क आपका बाकी है। देखिए एक बहुत अच्छी चीज़ बताती हूँ कि जिस दिन आपका शैडो वर्क कंप्लीट हो जाएगा ना, आपको पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी, आपके फ्यूचर की पूरी पिक्चर आपको दिखाई दे जाएगी कि क्या होना है आगे। तो यहाँ पर शैडो का कार्ड है, एंजल्स कह रहे हैं कि अभी शैडो वर्क बाकी है। तो अभी कुछ लोगों के दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि शैडो वर्क क्या होता है। देखिए, शैडो होता है आपकी डीप, जो भी आपके डीप शैडोज होते हैं ना, जैसे मान लीजिए कोई इंसान है जो बहुत गंदा बोलता है गुस्से में, बहुत ही गंदा बोलता है, उसकी, उसका ना वो एक तरीके से हम कह सकते हैं वो उसका शैडो है। लेकिन अब वो लोगों के, चार लोगों के बीच में जाएगा तो गंदा थोड़ी बोलेगा, ठीक है, वो तो बहुत अच्छे से बात करेगा, बहुत आराम से बात करेगा। तब तक वो गंदा नहीं बोलेगा जब तक कि आप उसका वो, वो वाला पॉइंट जो है ना उसको ट्रिगर ना कर दो, ठीक है। अब मान लीजिए कोई इंसान आपकी तरफ आया जो आपको एक्चुअल में मिरर करता है, तो वो क्या करेगा, वो आपको मजबूर कर देगा उस लेवल पर, वो आपको ट्रिगर कर देगा, हिट कर देगा कि आप उस तरीके से गंदा बोलें। मतलब वो आपकी कमी निकाल कर बाहर रख देगा कि देखो तुम्हारे अंदर कितनी बड़ी कमी है, तुम कितना गंदा बोलते हो, ठीक है। ये आपके शेडोज होते हैं जो आप किसी को नहीं दिखाते हो, वो आपका मेरा डिवाइन काउंटर पार्ट जो होता है वो उसको बाहर निकाल देता है ट्रिगर करके कि देखो क्या तुम्हारी स्थिति है, तुम कैसे इंसान हो जो तुम बने घूमते हो कि तुम इतने अच्छे हो, ठीक है। सो बेसिकली यही चीज़ जब आप अपने पर्सन की ट्रिगर कर देते हैं ना उनके शेडोज, तो वो रन करने लगते हैं क्योंकि वो फेस नहीं करना चाहते अपने शेडोज को। ये होती है आपकी शेडो साइड्स, ठीक है। और भी इस पर डिटेल वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। ओके, तो ये आप लोगों के लिए रीडिंग निकल कर आ रही है। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई तो guys please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.